नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल EXAM TRACKER में। दोस्तों, मैं इस वीडियो में GK के बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक विटामिन्स के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो लगभग सभी एग्जामों में पूछे जाते हैं। यह सभी एग्जामों से लिया गया बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जो लगभग सभी एग्जामों में बार-बार रिपीट होते हैं। दोस्तों, यह वीडियो आपने अगर देख लिया तो मुझे उम्मीद है कि आपका एक से दो नंबर लगभग क्लियर है। जो भी student group D, NTPC, SSC या यूपीएससी अन्य एग्जामों की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों, इस वीडियो की एक खास बात और है कि यह वीडियो डार्क मोड में है, जो कि आपको पढ़ने में बहुत ही सुविधाजनक होगी और यह वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक होगी। तो चलिए बिना किसी देरी के, के वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, नींबू एवं संतरे में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, विटामिन सी। नींबू और संतरे में विटामिन सी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, बच्चों में अंधता किस विटामिन के कारण होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, विटामिन ए। विटामिन ए की कमी के कारण बच्चों में अंधता की बीमारी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री है, विटामिन शब्द का प्रतिपादन किसने किया था? तो विटामिन शब्द का प्रतिपादन ध्यान रहे कि फंक ने किया था दोस्तों। इस तरह से ऑप्शन नंबर ए सही है, ए विटामिन शब्द का प्रतिपादन वैज्ञानिक फंक ने किया था। और इसमें कुछ और वैज्ञानिकों का नाम दे रखा है, जैसे मैकुलन। दोस्तों आपको बता दें, मैकुलन विटामिन ए और बी का खोज किए थे वैज्ञानिक मैकुलन ने, और होल्टक ने होल होलकट ने विटामिन सी का खोज किया था और हॉपकिंस ने विटामिन डी का खोज किया था। इस तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। इस तरह से ऑप्शन नंबर सी सही है, विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होती है, जो कि एक आँख की बीमारी है। इस बीमारी में कम प्रकाश में व्यक्ति को दिखाई नहीं देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर फाइव है, पके हुए आम में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो बताइए, पके हुए आम में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, विटामिन ए एवं सी। विटामिन ए एवं सी पके हुए आम में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सिक्स है, विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन के का रासायनिक नाम विटामिन बी, ऑप्शन बी है फिलोक्विनॉन। ठीक है, विटामिन के का रासायनिक नाम फिलोक्विनॉन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है, कौन सी विटामिन वसा में घुलनशील नहीं है? कौन सी विटामिन वसा में घुलनशील नहीं है? तो ध्यान दीजिए यहाँ पर नहीं शब्द जुड़ा है, केवल इतना पढ़कर लोग कभी-कभी गलती कर देते हैं, वसा बस देखते हैं तो लगते हैं खोजने, लेकिन यहाँ नहीं लगा है, इसलिए इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा। विटामिन बी व सी यह वसा में घुलनशील नहीं होता है, यह जल में घुलनशील होता है। ठीक है, और के ई डी ए, एक ट्रिक याद कर लीजिए, के ई डी ए, कीड़ा, कीड़ा यह वसा में घुलनशील होता है, जल में कीड़ा नहीं रहते हैं इसलिए यह वसा में घुलनशील होगा, जबकि जल में विटामिन बी व सी विटामिन घुलनशील होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट है, विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, टेकोफेरॉल। ठीक है, विटामिन ई का रासायनिक नाम टेकोफेरॉल होता है, इसे ब्यूटी विटामिन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, दूध में किस विटामिन की प्रचुरता होती है? तो इसका दूध में विटामिन बी की प्रचुरता होती है। ठीक है, इस तरह से ऑप्शन नंबर बी सही है, विटामिन बी। और ध्यान दीजिएगा, कभी-कभी पूछा जाता है कौन सा विटामिन दूध में नहीं पाया जाता है, तो सही हो जाएगा विटामिन सी, विटामिन सी दूध में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है, हीमोफीलिया एक आनुवंशिक रोग है, यह किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो हीमोफीलिया यह विटामिन के की कमी के कारण होता है। इस तरह से ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है। इस तरह से ऑप्शन नंबर ए सही है, विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, विटामिन बी वन का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमीन होता है, इसकी कमी से बेरी बेरी रोग होता है। ठीक है, इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर ए सही था, बेरी विटामिन बी वन का रासायनिक नाम थायमीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, विटामिन बी नाइन का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन बी नाइन को फोलिक एसिड के नाम से भी जाना जाता है, इसका रासायनिक नाम फोलिक एसिड होता है। ठीक है, इस तरह से ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, एंटी कैंसर विटामिन के नाम से जाना जाता है। एंटी कैंसर विटामिन के नाम से जाना जाता है दोस्तों, इसे हम विटामिन बी सेवनटीन बोलते हैं, एंटी कैंसर विटामिन। यह गाजर में पाया जाता है। आपको बता दें कि अगर विटामिन बी सेवनटीन ना दिया रहे तो विटामिन ए पर आप लगाएंगे, अगर विटामिन ए ऑप्शन में है तो, इसलिए इसे भी एंटी कैंसर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, घाव भरने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, घाव भरने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो इसका विटामिन सी, विटामिन सी घाव भरने में सहायक होता है और यह आंवले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसका रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर सी सही था, डी सॉरी डी सही था, विटामिन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, पेलाग्रा नामक रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो विटामिन बी थ्री के कॉमन कमी के कारण पेलाग्रा रोग होता है। इसको नियासिन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, मैकुलन ने किस विटामिन की खोज की थी? हम जैसा कि शुरू में ही आपको बता दिए कि मैकुलन ने किस विटामिन की खोज की थी, ए व बी का, अर्थात ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ए व बी दोनों। ठीक है, इस तरह से इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्टीन है, विटामिन डी की खोज किसने की थी? तो विटामिन डी की खोज आपको बता दें कि हॉकिंस ने की थी। इस तरह से ऑप्शन नंबर बी सही है, हॉकिंस ने। ध्यान दें कि होल्टक ने, होलकट ने विटामिन सी की खोज की थी और मैकुलन ने ए व बी की की थी और फंक ने विटामिन का नामकरण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, सूर्य के प्रकाश में कौन सा विटामिन स्थित होता है? तो सूर्य के प्रकाश से हमें विटामिन डी प्राप्त होता है, इसलिए विटामिन डी होता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, ब्यूटी विटामिन के नाम से कौन सा जाना जाता है? अभी हम बताए हैं आपको थोड़ी देर पहले कि ब्यूटी विटामिन के नाम से विटामिन ई जाना जाता है, इसलिए विटामिन ई को ब्यूटी विटामिन के नाम से भी जानते हैं। इसका टेकोफेरॉल रासायनिक नाम होता है। ठीक है, इसकी कमी से नपुंसकता रोग हो जाती है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा टॉप ट्वेंटी विटामिन के क्वेश्चन। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें और दोस्तों एक लाइक ज़रूर करें, साथ में बेल आइकन को भी दबा लें और जिससे आने वाली हमारी सभी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे। हम इसी तरह से बेहतरीन और महत्वपूर्ण क्वेश्चन GK GS के लेकर आते रहते हैं।